बिना ekyc 10 साल से ज़्यादा पुराना आधार कार्ड होगा कैंसिल। यदि आपका आधार कार्ड 10 साल से पुराना है और इस अवधि में आपके आधार कार्ड में किसी भी तरह का कोई संशोधन नहीं कराया है तो आपका आधार कार्ड निरस्त हो सकता है। UIDAI ने यह प्रक्रिया शुरू कर दी है। काफ़ी संख्या में लोगों के आधार कार्ड निरस्त भी किए जा चुके हैं। UIDAI के अनुसार इससे बचने के लिए आपको अपने आधार कार्ड में ekyc अपडेट कराना अनिवार्य है। पचास रुपये तय की गई है आधार कार्ड में ekyc की फीस। ekyc के लिए लगेंगे दो documents, PAN card, voter card, बिजली bill, registry, passport. ekyc कराएं अपडेट। UIDAI के अनुसार जिसके आधार कार्ड पुराने हैं, उन्होंने अभी तक ekyc नहीं कराया है तो तत्काल पास के UIDAI के आधार सेवा केंद्र में जाकर इसे अपडेट करा सकते हैं। यह काम अनिवार्य हो गया है। UIDAI के अनुसार अगर किसी ने इस अवधि में आधार कार्ड में किसी भी तरह का संशोधन नहीं कराया होगा तो उस समय ekyc ज़रूर हुआ होगा, लेकिन ऐसे लोगों की संख्या बहुत कम है जिनका आधार कार्ड बनने के बाद पता, मोबाइल नंबर वही है या किसी तरह का कोई बदलाव नहीं हुआ है। ऐसे आधार कार्ड होल्डर को ekyc कराना ज़रूरी है। ekyc नहीं होने पर आधार कार्ड को निरस्त कर दिया जाएगा। पुराने एड्रेस अपडेट करवाने के लिए अपॉइंटमेंट ज़रूरी नहीं। किसी व्यक्ति का आधार कार्ड दूसरे राज्य का है और मौजूदा समय वो किसी अन्य शहर में है और चाहता है कि आधार कार्ड पर उसका पता पुराना ही रहे तो वो पुराने पते का प्रूफ लगा सकता है।